हलो फ्रेंज मैं हूं समीर आप देख रहे हैं समाची खबरे हैं हिंदी टीवी नियूज जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आसंबरी इलेक्शन का डेट डिकलियर हो गया है और सभी पार्टियां अपने अपने केंड़ेट का नाम डिकलियर किया है जैसे हम बात करेंगे दैसर विधान सभा से तो मनिशा ताई चौधरी का नाम बिजेपी ने डिकलियर किया है कांदी वली से शिरी अतुल भातकर जी का नाम सामने आया है चारकुब विधान सभा से अगर देखा जाए तो योगे सागर जी का नाम सामने आया है मलाड पस्चिम से विनो शेलार ज जी का नाम सामने आया है, साती सात में देखा जा रहा है कि बांदरा जो है, आशी शेलार जी का नाम सामने आया है, जो कि पहले से MLA थे, इन में से जितने भी हमने आपको नाम लिया है, प्रेजेंट टाइम पे ये MLA ही है, एक नाम है हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें बाकि जितने भी हमने आपको नाम बताया इन सभी जगे पे बीजेपिक MLA पहले से हैं सिर्फ एक ही एरिया है मलार जहां पर विनोश शेलार जी का नाम सामने आया है लेकिन इस सीट पे काफी हंगामा है देखने को मिल रहा है बताया जा रहा है कि आशिश शेलार और विनोश आपस में भाई हैं जो के बीजेपि पार्टी के जो रूल से उसके अगेंस इनको टिकेट दिया गया है जो के नहीं देना चाहिए साथी साथ में एक दिखा गया है कि बोरी वली विदान सभा में इस वक्त किसी का नाम डिकलियर नहीं किया गया है जो कि वहाँ पर भी अबी तक उनका नाम डिकलियर नहीं किया गया है ऐसा हो सकता है कि बीच में हंगामा किया गया था कि गोपाल शेटी जो के पूर्व M.P.त उन्हें वहां से टिकेट मांगी थी ऐसा हो ऑ कि वहां से उनको टिकेट दिया जाए इसके अलाबा हम बात करेंगे तो आप देख सक कि जो बीजेपी का रूल है कि एक फैमिली से दो लोगों को टिकेट नहीं देंगे उसका यहाँ पर उलंगन किया गया है भोकार के इलाके से उनको टिकेट दिया गया है श्री जया चौहान जी को अब हम बात करते हैं मलाड विधान सभा पर हम फिर से आते हैं यहाँ पर तीन मिली है इसके पहले 2019 में ठाकूर जी को टिकेट दिया गया था उसके पहले 2014 में डॉक्टर रामबड जी को टिकेट दिया गया था एक रूल है कि एक फैमिली के दो लोगों को टिकेट नहीं दिया जा सकता अगर आशी शेलार जी को टिकेट दिया जाएगा तो यहाँ विलो बिर्जे सिंग हो सकता है मंगलवार तक अपक्ष में अपना फार्म भरेंगे हाला कि हमने बिर्जे सिंग को पर्सनली फोन किया था हमने उनसे बाचिट किया उनका कहना ऐसी कोई खबर नहीं है क्या आपका NGO है और काम करने के लिए डोनेशन चाहिए लेकिन 12ATG सर्टिफिकेट नहीं होने के वज़े से डोनेशन नहीं मिल पा रहा है तो आप RTI SK के एजनसी से संपर्क करें RTI SK के एजनसी से संपर्क करके 12ATG सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं उठाए फोन और लगाए कॉल